असलाम अलेकुम आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ आलू और पनीर के कबाब बहुती मज़िदार बहुती आसान और बहुती टेस्टी कबाब या फिर आप इनको काटलेट्स भी बोल सकते हैं ये बन कर तयार होते हैं तो चलिए देखते हैं इनको हमें कैसे बनाना है मेरे चैनल को सब्स्राइब करके इस बेल की बटन को ज़रू दबाईएगा तभी मेरी लेटिस वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा पनीर आलू कबाब बनाने के लिए मैंने लिया है 150 ग्राम पनीर जिसको मैंने कदुकश करके रखा है तीन मीटियम साइज के आलू को मैंने उबाला और हाथों से मैश कर लिया अच्छे से मैश करेगा इसमें लंप्स नहीं होने चाहिए और एक टेबल स्पून लेविल करके मैंने कौन फ्लार लिया है आप चाहें तो अरा रोट ले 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 या पर भुनाओ बेसन भी ले सकते हैं इसके जगापर आदर टीस्पून अद्रक और आदर टीस्पून लेसन का पेस्ट लेंगे पाउडर टीस्पून लेंगे एक टीस्पून चाट मसाले का पाउडर एक टीस्पून लेंगे नमक आदर टीस्पून लेंगे काली मिर्चो का पाउडर एक टीस्पून लेंगे जीरे का पाउडर आदर टीस्पून लाल मिर्चो का पाउडर एक तीहाई छोटा चमच लें का पानी नी चोड़ दिया पानी बिल्कुल निकाल दीजेगा उसके अंदर से और इसके साथ दो तीन हारी मिर्चे लेंगे आधे नीबू का रस लेंगे और एक मुट्टी करीब हरा धनिया लेंगे तो सबसे पहले हमें ले लेना है एक बड़ा मिक्सिंग बोल और इसमें हम ट्रांसफर कर देंगे पनीर और इसे के साथ जो हमने आलू उबाल के रखे में वो भी हमें इसमें डाल देना है आलू को आप जब उबालिएगा तो उसको फॉरा नहीं पानी में से निकाल लीजेगा वरना अगर वो पानी में पढ़े रहते हैं तो वो पनीले से हो जाते हैं और कटलेट्स फिर अच्छे नहीं बनते हैं और सारे पाउडर्ड मसाले हम इसमें डाल देंगे इसके साथ डाल देंगे काउन फ्लार आप चाहें तो भुनाव बेसन डाल लें या फिर अरा रोड डाल लें यह बैंडिंग का काम करता है कबाबो को बादने का काम करेंगा अदरक लेसों का पेस्ट भी डाल देंगे और इसे के साथ डालेंगे प्यास, हारी मिर्ट और हारा धनिया नीबू का रस्पी इसमें निचोड़ देंगे और इन सभी इंग्रीडियंट्स को बहुत अच्छे से मिला देंगे एकदम अच्छे से मिक्स कर देंगे यहां पर हमारा मिक्सचर तेयारे अब हमें यहां पर इसमें थे चोटे-चोटे पोर्शन लेने और इसको कबाब का यानि की कटिलेट्स का शेप देदेना है तो आप अपने मन चाहे शेप का इसको रख सकते हैं बड़ा चाहें तो बड़ा रख लें, चोटा चाहें तो चोटा रख लें, जैसा भी आपको अच्छा लगता है मैं दर्मियाना साइज रख रही हैं और यह देखें इस तरह से हमारे कबाब बन कर तयार हो जाएंगे एककर के हम इनको बना कर एक साइड में रखेंगे तो यह देखें इस तरह से मैंने यहां पर कबाब बना कर रख लिए है विर इतने मिक्सचर में 8 से 9 हमारे कबाब बन जाएंगे अब हम लें पर कबाब काप कोटिंग के लिए कुछ तयारी करनी है यहां पर हमारा कॉन फ्लार का घोल यानि की कॉन फ्लार सलारी बनका त्यार है इसको हम रखेंगे एक साइड में और इधर लिए मैंने चार थे पांच ताजी ब्रेट के क्रम्स simply मैंने ताजी ब्रेट को मिक्सी में डाला और उसका पाउडर सा बना लिया तो यह ताजी ब्रेट के क्रम्स बन गए अब हम एक एक कड़के अपने कटलेट को डिप करेंगे कौन फ्लार की स्लारी में या फिर आप अंडे का गोल अंडा ले ली जागा अंडे में डिप कर ली पर हैं बन inacces 준स्क्त में ब्रेट करणाना बैच यह जाएं ऑफक्र?" आप तो स्धिन को करेंगे सब्सक्राइबी स्लाइए हर यह जाएं जाने कर्लिया गार मोचा फ्रीज तर्वार में फ्रीज कर शाडने और चार निया करें प्रिजी को डिव में इस लड़त में अशक में इसको टच नहीं करेंगे ताके जो कोटिंग है इसमें अच्छे से फिक्स होven इसके बाद ही हम इसकी सैट को बदलेंगे जन्यूश्य अब हम इसकी सैट को बदल देना है जब आपको समझ में आ जाए कि कोटिंग इसमें की फिक्स हो चुक Ye की साइट को बदलिएगा गैस की फिले मीडियम ही रखनी है इस बात का ध्यान रखना है लो बिल्कुल भी मत करिएगा अब हम इसको पर्फेट्ली गोल्डन हो जाने तक दोनों तरफ से फ्राइ करेंगे तो मैंने अच्छा था कलर आजाने तक इनको फ्राइ कर लिया है बहुत अच्छा कलर आ गया है एक्दम क्रिस्प हो गया है हमारे कटलेट्स तो अब हमें इनको निकाल लेना है और यहाँ पर हमारे पनीरालू के मज़ेदार कटलेट्स बनकर तयार हैं और ये देखिए एकदम क्रिस्पी हमारे पनीरालू के कबाब बनकर तेयार हूएं आप सुन सकते हैं की क्रंचनेस और मैं आपको अंदर से भी कट करके दिखाती हूँ ये अंदर से बहुत ही सौ guessing भी मोगा ऑवगा हैं और बहुत आप कर्शापी है जरूर से आप इनकर ट्राय करेगा हमारे करेंगी आपको ये फैंली को बहुत पसंद आएंगे आपको मेरी पनीर आलू कबाब की रेसिपी पसंद आई होगी जरूर से इसको ट्राइ करिएगा बचों को आप लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं या फिर आप इसको एवनिंग स्नाक में बना सकते हैं बहुत तेस्टी लगते हैं रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज लाइक रसब्सक्राइब जरूर के चका था थाइक यू